नमस्कार मित्रों, पूंजी बाजार जिसे हम प्रतिभूति बाजार भी कहते हैं, इकोनॉमिक्स का एक महत्वपूर्ण टॉपिक है जो Cooperative Bank के एग्जाम में, 1st Grade के एग्जाम में और कई अन्य महत्वपूर्ण एग्जामों में इसके कुछ महत्वपूर्ण शब्दावलियां हैं जो पूछ ली जाती है, जिनका अपन डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं demat account. Demat account, demat account dematerialisation का शॉर्ट फॉर्म है, यानी जिस तरह से बैंक में हमारा अकाउंट होता है जिसमें हम अमाउंट डिपॉजिट और विड्रॉ को मेंटेन करते हैं, ठीक उसी तरह से डीमैट अकाउंट में सिक्योरिटीज़ का रिकॉर्ड रखा जाता है। डीमैट अकाउंट में क्या होता है, प्रतिभूतियों को इलेक्ट्रॉनिक फॉर्मेट में बदला जाता है। प्रतिभूतियों को यानी सिक्योरिटीज़ को इलेक्ट्रॉनिक फॉर्मेट में बदला जाता है। ये एक बैंक खाते की तरह होता है, किंतु इसमें रुपए के स्थान पर प्रतिभूतियों का के मूल्यों को दर्ज किया जाता है, यानी सिक्योरिटीज़ की जो वैल्यू है उनको इसके अंदर दर्ज किया जाता है। एक जो इन्वेस्टर होता है वो एक से ज़्यादा भी डीमैट अकाउंट खुलवा सकता है। अगर कोई एक इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टर जो होता है वो एक से ज़्यादा डीमैट अकाउंट भी ओपन करवा सकता है। जो प्रतिभूति बाजार है और वायदा बाजार है, जिसको हम कमोडिटी मार्केट कहते हैं, दोनों के लिए अलग-अलग डीमैट अकाउंट होते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है कि 1 अप्रैल 2019 तक सभी प्रतिभूतियों को डीमैट अकाउंट में कन्वर्ट करवाना अनिवार्य होगा, अदरवाइज एक्सचेंज नहीं कर पाएंगे, यानी परचेज सेल नहीं कर पाएंगे सिक्योरिटीज़ का। ये डीमैट अकाउंट से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी थी आपकी, यानी डीमैट अकाउंट जो Capital market का एक महत्वपूर्ण, अ, जो अकाउंट होता है उसके बारे में मैंने आपको बताया। अब हम बात करते हैं सरकारी प्रतिभूति बाजार या गिल्ट एज बाजार। सरकारी प्रतिभूति बाजार या गिल्ट एज बाजार, जैसा कि इसके नाम से स्पष्ट है, वह बाजार जहां सरकारी प्रतिभूतियों का क्रय विक्रय होता है उसे हम क्या कहते हैं, सरकारी बाजार, सरकारी प्रतिभूति बाजार या गिल्ट एज बाजार कहा जाता है। तीसरी जो पूंजी बाजार से संबंधित महत्वपूर्ण हमारी जो शब्दावली है वो है blue chip companies. Blue chip companies जो है वो अपने क्षेत्र विशेष की तीन उच्च स्तर की कंपनियों को ब्लू चिप कंपनीज कहा जाता है। यानी अपने सेक्टर विशेष की जो टॉप लेवल की तीन कंपनियां होती हैं उनको ब्लू चिप कंपनीज कहा जाता है। इनके शेयर को ब्लू चिप शेयर कहा जाता है। कंपनी जो होती है अपना जो Capital की व्यवस्था है वो शेयर इशू करके करती है, तो इन ब्लू चिप कंपनियों के जो शेयर होते हैं उनको ब्लू चिप शेयर कहा जाता है।
इनके शेयर का जो मूल्य होता है अन्य कंपनियों की तुलना में ज़्यादा होता है, अधिक होता है। क्यों? कारण भी यही है क्योंकि अपने क्षेत्र की उच्च स्तर की कंपनियां होती है और जब उच्च स्तर की कंपनियां होगी तो उनके शेयर की जो वैल्यू भी होगी वो अन्य कंपनियों की तुलना में अधिक होगी। यहाँ जो इन्वेस्टर होते हैं जिन्होंने ब्लू चिप कंपनीज में अपना पैसा इन्वेस्ट कर रखा है, उन्हें रिस्क कम रहता है, कम जोखिम उनको रहता है। तो ये है आपका ब्लू चिप कंपनीज। तो आपको मैंने तीन महत्वपूर्ण जो शब्दावली है उनको साझा की है। पहला डीमैट अकाउंट, प्रतिभूतियों को इलेक्ट्रॉनिक फॉर्मेट में बदलवाना। दूसरा सरकारी प्रतिभूति बाजार, जहां सरकारी प्रतिभूतियों का क्रय विक्रय किया जाता है। तीसरा ब्लू चिप कंपनीज, टॉप तीन बड़े स्तर की कंपनियां जिनके शेयर को ब्लू चिप शेयर कहा जाता है। उसके बाद में हम डिस्कस कर रहे हैं बुल। बुल जिन्हें हम तेजड़िया कहते हैं, बुल जिन्हें क्या कहा जाता है? तेजड़िया कहा जाता है। ध्यान से समझिएगा, बुल को हम हिंदी में आ, बेल कहते हैं। बेल जो होता है वो बेल की क्या खासियत होती है, वो हमेशा नीचे से ऊपर की ओर अटैक करता है। बेल कैसे अटैक करता है? नीचे से ऊपर की ओर अटैक करता है। तो इसको हम डायग्रामेटिकल रूप से देखें तो यानी ये इसका इस तरह से डायग्राम बनता है। यानी वे बुकीज, वे स्टोरी जो प्रतिभूति बाजार में इस बात का संकेत देते हैं कि बाजार अपने निचले स्तर पर आ चुका है और भविष्य में प्रतिभूतियों के मूल्य में वृद्धि होने की संभावना है। ऐसा संकेत प्राप्त होने पर बाजार में जो क्रेता है उनकी संख्या विक्रेताओं की तुलना में ज़्यादा हो जाती है। फलस्वरूप प्रतिभूतियों का मूल्य बढ़ जाता है, यानी सिक्योरिटीज़ की वैल्यू बढ़ जाती है। यानी बुल या तेजड़िया जो बुकीज होती हैं, जो स्टोरी होती हैं, वो क्या करते हैं, मार्केट में इस तरह की अफवाह उड़ाते हैं कि स्टॉक जो बाजार में है, जो स्टॉक एकदम निचले स्तर पर आ चुका है अपना, तो कारण क्या होता है, क्रेताओं की संख्या विक्रेताओं से ज़्यादा हो जाती है और फलस्वरूप प्रतिभूतियों की वैल्यू बढ़ जाती है। तो समझने के लिए इसको ऐसे याद रख सकते हैं, बुल यानी बेल, बेल हमेशा नीचे से ऊपर की ओर अटैक करते हैं, यानी प्रतिभूतियों का मूल्य बढ़ाने का काम करते हैं बुल जो होते हैं वे लोग। ठीक है, तो ये हो गया बुल आपका। अब हम ठीक इसके अपोजिट की बात करते हैं, बियर। बियर यानी मंदड़िया। बियर का मतलब होता है मंदड़िया। मंदड़िया, बियर को हम भालू भी कहते हैं। भालू ऊपर से नीचे की ओर अटैक करता है। भालू जो अटैक करता है वो ऊपर से नीचे की ओर अटैक करता है। तो यानी इसके अंदर जो प्रतिभूतियां हैं उनकी वैल्यू क्या हो जाती है, दाम गिर जाते हैं उनके। यानी ये वे स्टोरी होती हैं ये वे बुकीज होते हैं जो बाजार के उच्च स्तर पर जाने के बाद इस बात का संकेत देते हैं कि बाजार अपने उच्चतम स्तर पर आ चुका है तथा भविष्य में कीमतों में कमी होने वाली है, और इस संकेत से बाजार में विक्रेताओं की संख्या क्रेताओं की तुलना में ज़्यादा हो जाती है, फलस्वरूप प्रतिभूतियों के दाम गिर जाते हैं। यानी हम संक्षेप में बात करें तो जो बियर जो होते हैं वो तो प्रतिभूतियों के दाम गिराने के लिए काम करते हैं, और जो बुल जो होते हैं, तेजड़िए जो होती हैं, वो प्रतिभूतियों के वैल्यू को बढ़ाने का काम करते हैं। ठीक है, समझ में आ गया। बुल और बियर। बुल प्रतिभूतियों के मूल्य को बढ़ाने का काम करते हैं और बियर प्रतिभूतियों के मूल्य को घटाने का काम करते हैं। छठी जो महत्वपूर्ण हमारी शब्दावली है पूंजी बाजार से संबंधित, वो है स्टेक्स। स्टेक्स स्टेक्स वे स्टोरी होते हैं स्टेक्स जो आईपीओ में शेयर खरीदते हैं, आईपीओ में शेयर खरीदते हैं और जैसे ही वो स्टॉक जैसे ही वो शेयर स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट हो जाते हैं तो फिर इन्हें बेच देते हैं। यानी वे स्टोरी जो आईपीओ में शेयर खरीदते हैं। आईपीओ का मतलब क्या होता है? आईपीओ की अगर हम बात करें तो जब किसी कंपनी द्वारा पहली बार जनता में प्रतिभूतियों को बेचा जाता है तो उसे प्रारंभिक सार्वजनिक प्रस्ताव, इनिशियल पब्लिक ऑफर कहा जाता है। यानी किसी भी कंपनी द्वारा जब पहली बार मार्केट के अंदर प्रतिभूतियों को बेचा जाता है तो उसको हम क्या कहते हैं? आईपीओ कहते हैं। और आईपीओ जारी करते समय कंपनी को अपनी प्रतिभूतियों को सेबी के पास लिस्टेड करवाना नहीं होता है। सेबी के पास लिस्टेड करवाने की ज़रूरत नहीं होती है जब आईपीओ जारी करते हैं। किंतु आईपीओ जारी होने के बाद एक निश्चित समय में सेबी के पास सूचीबद्ध करवाना जरूरी होता है। तो जब तक सेबी के यहाँ पे कंपनी के जो स्टॉक है लिस्टेड नहीं होता है तब तक उनकी रेट है वो बढ़ती नहीं है और कम पैसे में उनको खरीदा जा सकता है। हालाँकि इसमें एक महत्वपूर्ण चीज़ और है कि 24 जून 2015 से सेबी ने एक गाइडलाइन जारी कर दी है कि आईपीओ जारी होने वाली प्रतिभूतियों को सेबी के पास 6 दिन के अंतर्गत सूचीबद्ध करवाना होगा। यानी जो लोग आईपीओ के थ्रू शेयर खरीदते हैं उन आईपीओ का 6 दिन के अंदर अंदर सेबी के अंदर रजिस्ट्रेशन करवाना जरूरी होता है। तो स्टेक्स हमारा क्या कहता है कि यानी ये वे बुकीज होते हैं जो आईपीओ में शेयर खरीदते हैं और जैसे ही शेयर की जो वैल्यू होती है बढ़ जाती है, और शेयर की वैल्यू कब बढ़ेगी? जब शेयर आपका स्टॉक एक्सचेंज में क्या हो जाता है, लिस्टेड हो जाता है, फिर इनको बेच देते हैं।
सात नंबर जो हमारी महत्वपूर्ण शब्दावली है वो है पिग्स। पिग्स क्या होता है? यानी पिग्स वे निवेशक जो जल्दी लाभ कमाने के लिए जल्दबाजी में बहुत सारी प्रतिभूतियां खरीद लेते हैं और ज़्यादातर इनको नुकसान ही होता है। भाई जल्दी का काम शैतान का होता है कहा जाता है, तो जो जल्दबाजी में शेयर खरीदेंगे तो नुकसान होगा, उनको नुकसान उठाना ही होगा। तो पिग्स का मतलब क्या होता है? अगर कोई इन्वेस्टर बहुत जल्दी लाभ कमाने के लिए सिक्योरिटीज़ खरीद लेता है तो उसे नुकसान उठाना पड़ता है। पिग्स के बाद में बात करते हैं वॉल्व्स। वॉल्व्स का मतलब होता है भेड़िए, यानी वे निवेशक जो स्टॉक मार्केट में पैसा कमाने के लिए अनैतिक तरीकों का इस्तेमाल करते हैं और जो स्टॉक का मूल्य को मैनिपुलेट करके पैसा कमाते हैं। यानी स्टॉक का जो वास्तव में जो मार्केट में वैल्यू नहीं होती है उसके बाद में भी जानबूझकर उसका वैल्यू बढ़ाते हैं, मैनिपुलेट करते हैं और पैसा कमाते हैं। यानी ये अनैतिक तरीकों से पैसा कमाते हैं। जैसे जॉर्डन बेलपोर्ट, जॉर्डन बेलपोर्ट ने अनैतिक तरीकों से बहुत पैसा कमाया था। जॉर्डन बेलपोर्ट की कहानी किसी अन्य वीडियो के माध्यम से आपको हम आपको हम बताएंगे। नेक्स्ट हम बात करते हैं सर्किट ब्रेकर। दोस्तों सर्किट ब्रेकर का मतलब क्या होता है? सर्किट ब्रेकर का मतलब होता है जब प्रतिभूति बाजार में एक निश्चित समय अवधि में प्रतिभूतियों के मूल्य में असामान्य उतार चढ़ाव यानी फ्लक्चुएशन बहुत ज़्यादा हो तो सेबी के द्वारा निवेशकों के हितों की रक्षा हेतु उस बाजार को कुछ समय के लिए बंद कर दिया जाता है और उसे ही हम सर्किट ब्रेकर कहते हैं। यानी किसी भी प्रतिभूति बाजार में एक निश्चित समय में प्रतिभूतियों के मूल्य में अगर फ्लक्चुएशन बहुत ज़्यादा आ रहा है तो सेबी क्या करता है, किसी भी इन्वेस्टर को नुकसान नहीं हो, इन्वेस्टरों को नुकसान से बचाने के लिए मार्केट को कुछ टाइम के लिए क्या कर देता है, बंद कर देता है। इसे ही हम क्या कहते हैं, सर्किट ब्रेकर कहते हैं। ये जो सर्किट ब्रेकर होता है ये तीन प्रकार का होता है। पहला, प्रतिभूतियों के मूल्य में 10% अगर उतार चढ़ाव आता है, कितने प्रतिशत, 10% उतार चढ़ाव आता है तो सेबी स्टॉक मार्केट को एक घंटे के लिए बंद करता है। और प्रतिभूतियों के मूल्य में अगर 15% उतार चढ़ाव आता है तो सेबी स्टॉक मार्केट को दो घंटे के लिए बंद कर देता है। और प्रतिभूतियों के मूल्य में अगर 20% उतार चढ़ाव आता है तो सेबी स्टॉक मार्केट को पूरे दिन के लिए बंद कर देता है। यानी सर्किट ब्रेकर लगाकर, सर्किट ब्रेकर के माध्यम से सेबी क्या करता है, अपने निवेशकों के हितों की रक्षा करता है।
प्रतिभूतियों के मूल्य में अगर 10 प्रतिशत चेंजेज आता है तो एक घंटे के लिए बंद करता है, 15 प्रतिशत उतार चढ़ाव आता है तो दो घंटे के लिए, और 20 प्रतिशत चेंजेज आता है तो स्टॉक मार्केट को पूरे दिन के लिए बंद कर देता है। जब कभी इलेक्शन होता है या फिर कोई इकोनॉमिक ऐसी एक्टिविटी होती है जिससे स्टॉक मार्केट पर ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है, उस टाइम सर्किट ब्रेकर का उपयोग सेबी द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं A D R. A D R A D R A D R का मतलब होता है जब किसी भारतीय कंपनी द्वारा अमेरिका के किसी निवेशक को, यानी कंपनी कौन सी होनी चाहिए, भारत की होनी चाहिए, और अमेरिका का निवेशक होना चाहिए, इन्वेस्टर होना चाहिए, को अपनी प्रतिभूतियाँ बेचता है यानी सिक्योरिटीज बेचता है तो उसे एडीआर यानी अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसिप्ट कहते हैं, उसे हम एडीआर कहते हैं। दूसरा है जीडीआर। जीडीआर का मतलब होता है जब कोई भारतीय कंपनी अमेरिका को छोड़कर, किसको छोड़कर, अमेरिका को छोड़कर विश्व के किसी अन्य व्यक्ति को प्रतिभूतियों का विक्रय करके राशि प्राप्त करती है तो उसे जीडीआर ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसिप्ट कहते हैं। यानी एडीआर तो अमेरिका के किसी निवेशक को प्रतिभूतियाँ बेचने पर और जीडीआर अमेरिका को छोड़कर विश्व के अन्य व्यक्तियों को प्रतिभूतियों का विक्रय करने पर लिखी जाती है। इसके बाद में पूंजी बाजार की एक और महत्वपूर्ण शब्दावली है आईडीआर। आईडीआर का मतलब होता है जब किसी भारतीय निवेशक द्वारा विदेश की किसी कंपनी की प्रतिभूतियों में निवेश करना चाहता है तो उसे आईडीआर कहा जाता है। कोई भी भारतीय इन्वेस्टर अगर किसी फॉरेन की कंपनी में अपना पैसा लगाना चाहता है तो आईडीआर उसको कहा जाता है। तो ये पूंजी बाजार यानी प्रतिभूति बाजार से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण शब्दावली थी जिसे हूबहू कई बार एग्जाम में है जैसा का जैसा पूछ लिया जाता है। आई होप, मैं समझता हूँ आप सभी को ये अच्छे से समझ में आ गई होगी। और एक और आपको महत्वपूर्ण जानकारी देनी थी कि power Study का जो चैनल है उसमें मेरे दोस्त manoj prajapat बहुत अच्छे वीडियो बनाते हैं और बहुत अच्छी तरह से एक्सप्लेन करते हैं। वो अकाउंट्स का, इकोनॉमिक्स का, बिजनेस स्टडीज़ का, ऑडिट का अच्छा ज्ञान रखते हैं। इसलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक शेयर भी करें। आप सभी का बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।